Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे क्लास सेवेंथ कृषि विज्ञान इकाई तीन भू परिष्करण का भाग एक। इसमें हम देखेंगे कि शून्य भू परिष्करण, उसकी लाभ और हानि, भू परिष्करण का मिट्टी पर प्रभाव, पाटा लगाने से लाभ और मिट्टी चढ़ाने से लाभ। तो भू परिष्करण में हमने पहले भू परिष्करण पढ़ा था कि क्या होता है। जुताई, सिंचाई, निराई, इसको हम भू परिष्करण कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शून्य भू परिष्करण, किसी फसल की बुआई पूर्व फसल के अवशेषों के बिना जुताई किए सीधे रूप से करना ही शून्य भू परिष्करण कहलाता है। यानी जब कोई फसल उगाई जाती है, उसकी बुआई होती है और उसे काटा जाता है और दूसरी फसल लगाई जाती है, तो दूसरी फसल में जो पहली फसल के अवशेष बचते हैं उनकी जुताई किए बिना, यानी मिट्टी में जो उनके अवशेष पड़े हैं उनको रहने देते हैं और दूसरी फसल लगा दी जाती है। और जो खरपतवार यानी जो अनचाहे पौधे रह जाते हैं उनका नियंत्रण रासायनिक खाद द्वारा किया जाता है और ये विधि काफ़ी उपयुक्त होती है। इसके लाभ क्या होते हैं? खेती की लागत में कमी। अब खेती होने में जो भी लागत लगती है उसमें कमी आ जाती है। मृदा क्षरण को भी कम होना, मृदा क्षरण भी कम होता है। मृदा संरचना को यथावत बनाए रखना। मृदा संरचना को बनाए रखने का अर्थ है कि जो मृदा में खाद्य पदार्थ और जो पोषक तत्व हैं वो वैसे के वैसे ही रहते हैं। श्रम एवं धन की बचत। अब अगर इसकी जुताई निराई दोबारा से नहीं की जाएगी तो श्रम की भी बचत होगी और धन की भी बचत होगी। लेकिन हानि क्या-क्या होती है? मृदा में सख्त सतह का बनना। अगर वहाँ पर दोबारा से जुताई नहीं होगी तो जो मिट्टी है उसकी ऊपरी सतह सख्त हो जाएगी। दूसरा, पूर्व फसल के अवशेषों पर लगे हुए कीट एवं रोग का प्रभाव अगली फसल पर भी होगा। पहली वाली जो फसल थी उसके अवशेष उसी में रह गए हैं, जुताई नहीं की गई है और खरपतवार को भी नहीं हटाया गया है, तो संभवतः अगर वहाँ पर कीट होंगे, कीट व उससे प्रभावित रोग होंगे, तो दूसरी फसल जो लगाई जाएगी उसमें भी वो फैल जाएंगे और इससे अगली फसल भी नष्ट हो सकती है। शाकनाशी रसायन का अधिक प्रयोग प्रयोग होना। अब जो रसायन वगैरह हैं उनका अधिक प्रयोग किया जाएगा क्योंकि खरपतवार ख़त्म करने हैं, तो इससे भी हानि हो सकती है। भू परिष्करण का मिट्टी पर प्रभाव। हम जान चुके हैं कि खेतों में कृषि यंत्रों द्वारा जुताई, गुड़ाई, निराई आदि क्रियाएं करना ही भू परिष्करण कहलाता है। भू परिष्करण मृदा पर अनेक प्रकार के प्रभाव डालती है जो निम्नलिखित हैं। यानी अगर हम खेत में जुताई, गुड़ाई और निराई करते हैं तो मिट्टी जो है वो भुरभुरी, मुलायम एवं पोली हो जाती है, जिससे पेड़ पौधे और उनका उत्पादन अच्छे से किया जा सकता है। दूसरा, भूमि में पाए जाने वाले हानिकारक कीड़े मकोड़े या फिर उनके अंडे, बच्चे, वो सब नष्ट हो जाते हैं जो कि फसल को नुकसान नहीं पहुंचा पाते।
चौथा पॉइंट, भूमि की भौतिक एवं रासायनिक दशाओं में सुधार हो जाता है। तो भूमि में अगर भौतिक संरचना और रासायनिक संरचना हमने पढ़ा है और अगर भू परिष्करण करते हैं तो इन संरचनाओं में काफ़ी मात्रा में सुधार हो जाता है। जल द्वारा भूमि का कटाव कम हो जाता है या फिर रुक जाता है। जल डालने से भूमि में जो कटाव पैदा हो जाते हैं वो काफ़ी मात्रा में कम हो जाते हैं। भूमि में जल धारण क्षमता भी बढ़ जाती है, यानी जल को अवशोषित करने की क्षमता बढ़ जाती है। जल में भूमि और वायु संचार अच्छा होता है। पोली मिट्टी में जैसे जल धारण करने की क्षमता बढ़ जाती है, वैसे ही उसमें वायु संचार भी बहुत अच्छे से होता है। भूमि में कार्बनिक पदार्थ मिल जाते हैं और उनकी मात्रा में वृद्धि हो जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी भी उपजाऊ मिट्टी के लिए उसके पोषक तत्व का समान रूप से होना भी बहुत आवश्यक है और इससे कार्बनिक पदार्थ मिल जाने से उनकी वृद्धि भी बढ़ जाती है, उनकी उर्वरा शक्ति भी बढ़ जाती है। भूमि में उपस्थित लाभदायक जीव एवं जीवाणु की भी वृद्धि होती है और उनकी क्रियाशीलता भी बढ़ जाती है। तो मैंने आपको बताया था कि जीवाणु जो होते हैं वो हानिकारक के साथ साथ लाभदायक भी होते हैं और इससे उनकी उपस्थिति बढ़ जाने से जो पैदावार है वो काफ़ी अच्छी होती है। अब हम पढ़ेंगे पाटा लगाने से क्या लाभ होते हैं। पाटा पटरी की तरह होता है। पाटा यानी जो लकड़ी का तख्ता होता है उसकी सामान्यतः लगभग लंबाई जो है दो मीटर होती है। तीस से पचास सेंटीमीटर चौड़ा और तीन से छः मीटर मो, सेंटीमीटर मोटा होता है। यह लोहे का लंबा बेलनाकार भी होता है, यानी ये केवल लकड़ी का ही नहीं होता, लोहे का भी बना होता है। इसका उपयोग जुताई के बाद किया जाता है। जब खेत की जुताई कर दी जाती है तब पाटा लगाया जाता है और उससे अनेक प्रकार के लाभ होते हैं, जैसे बड़े-बड़े ढेले टूट फूट कर महीन कण बन जाते हैं। आपने देखा होगा जब आप घरों में पेड़ पौधे लगाते हैं गमलों में और मिट्टी जो है सख्त हो जाती है तो उसे आप किसी भारी चीज़ से तोड़ तोड़ कर महीन कर लेते हैं। और ऐसा हम क्यों करते हैं? जिससे कोई भी नया पौधा लगाएं तो उसे उगने में, उसकी जड़ों को फैलने में आसानी हो। खेती के दौरान भी ये इसीलिए किया जाता है। पाटा लगाने से जो बड़े-बड़े ढेले होते हैं वो टूट फूट कर महीन कणों में परिवर्तित हो जाते हैं, जिससे कोई भी फसल उगाई जाती है तो वो फसल अच्छी होती है क्योंकि उसकी जड़ें अच्छे से मिट्टी में फैल पाती हैं। खेत समतल हो जाता है और जिससे बुआई करने में भी आसानी होती है। मृदा की ऊपरी सतह पर एक पतली पपड़ी या फिर परत बन जाती है, जिससे मृदा की नमी सुरक्षित रहती है। अब जब जुताई होती है और उसको सपाट यानी समांतर कर लिया जाता है तो मृदा की जो ऊपरी सतह है, जो उपजाऊ सतह है, उसकी पतली पपड़ी बन जाती है, जिससे उसकी नमी जो है वो सुरक्षित रहती है। कृषि कार्यों में जैसे मेड़ बनाना, सिंचाई आदि में सुविधा होती है, ये भी काफ़ी मात्रा में फसल को लाभदायक होती है। कृषि कार्य जैसे मेड़ बनाना, अब मेड़ बनाने से क्या होता है, पानी रुकता है, पानी वहीं रहता है, सिंचाई वगैरह में भी काफ़ी सुविधा हो जाती है। पाटा लगाने से खरपतवार एक जगह एकत्रित हो जाते हैं।
और जिन्हें खेत के बाहर करना आसान हो जाता है और वो खेत को नष्ट नहीं कर पाते। बीजों का अंकुरण अच्छा होता है, क्योंकि मिट्टी पोली होगी तो बीज जो है अच्छे से अंकुरित होंगे। अधिक वर्षा होने पर खेत में सभी जगह बराबर मात्रा में पानी अवशोषित होता है या फिर आसानी से बाहर निकल जाता है। जब पानी ज़्यादा बरसता है तो समतल ज़मीन होने पर या तो पानी अवशोषित हो जाता है या फिर वो बाहर चला जाता है और खेत की फसल को नुकसान नहीं पहुंचाता। मिट्टी चढ़ाने से क्या लाभ होते हैं? आलू, शकरकंद, अरबी, बंडा आदि फसलों में जड़ के ऊपर मिट्टी चढ़ाए जाने का अवलोकन कीजिए। अब ये जो आलू वगैरह उगाए जाते हैं, आपने सुना होगा कि इन फसलों में मेड़ चढ़ाई जाती है, यानी मिट्टी को ऊपर तक ढका जाता है जिससे कि फसल होती है। आखिर किसान कुछ ही फसलों में जड़ों के ऊपर मिट्टी चढ़ाता है, लेकिन क्यों? यहाँ हम लोग मिट्टी चढ़ाने से होने वाले लाभ के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे, जिससे स्पष्ट हो जाएगा कि इन फसलों के ऊपर मिट्टी क्यों चढ़ाई जाती है। पहला, कंद वाली फसलों जैसे आलू, बंडा, शकरकंद आदि की जड़ों के चारों ओर मिट्टी चढ़ाने से उनकी जड़ों का विकास अच्छा होता है। मिट्टी में ही जड़ें अच्छे से फैल पाती हैं और इन फसलों में जड़ों को फैलाना या जड़ों का अच्छे से विकास होना आवश्यक होता है। इसी कारण इन फसलों में मिट्टी चढ़ाकर उनकी मेड़ बनाई जाती है। दूसरा, कंद बड़े एवं अधिक संख्या में बनते हैं, जिससे पैदावार अधिक होती है। अगर मेड़ अच्छे से चढ़ाई जाती है, उन पर मिट्टी अच्छे से ढकी जाती है, तो जड़ों का फैलाव अच्छा होता है, जिससे फसल भी अधिक संख्या में होती है। यदि कंद वाली फसलों पर मिट्टी न चढ़ाई जाए तो कंद हरे होते हैं और खाए नहीं जाते, क्योंकि वो अच्छे से तैयार नहीं हो पाते। चौथा, सिंचाई करने में सुविधा होती है। जल सीधे पौधों की जड़ों के पास पहुंच जाता है, मिट्टी बैठती नहीं है, जिससे पौधे एवं जड़ों का विकास अच्छा होता है। पोली मिट्टी में सिंचाई करने के से सुविधा होती है, जल जो है सीधे जड़ों पर पहुंच जाता है, क्योंकि उसमें कोई अवरोध नहीं लगता, कोई रुकावट नहीं आती और मिट्टी बैठ जाने से पौधों की जड़ों का विकास भी काफ़ी अच्छी तरीके से होता है। पांचवा, सिंचाई में जल कम मात्रा में लगता है, जिससे आर्थिक नुकसान नहीं होता। और सिंचाई में जल कम इसीलिए लगता है क्योंकि जो मिट्टी है वो पोली होने के कारण अच्छे से पानी उसमें अवशोषित कर लेती है और वो व्यर्थ नहीं होता। छठा, गन्ना एवं इस प्रकार की अन्य फसलों पर मिट्टी चढ़ाने से वे अधिक वर्षा एवं तेज हवा के प्रभाव से गिरने से बच जाती हैं। गन्ना और अन्य फसल जो होती हैं वो पतली होती हैं और ऊपर की तरफ जाते नाजुक होती हैं। मिट्टी चढ़ाने से उनमें एक पकड़ बन जाती है और तेज़ हवा से गिरने का डर भी ख़त्म हो जाता है, जिससे उत्पादन अच्छा होता है और उनके गुणों में भी गिरावट नहीं आती। तो ये तो हो गया हमारा पहला भाग। अगला भाग हम अगले वीडियो में देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे जुताई के प्रकार। तो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इससे जुड़े सारे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।